हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं instant breakfast recipe. अगर आपके पास उबले हुए आलू ऑलरेडी अवेलेबल होंगे तो ये पाँच मिनट में बन जाएँगे। यहाँ पे मैंने दो कप आटा लिया है, उसमें एक टीस्पून जितना नमक डाल दिया और थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड कर दिया है। दो कप आटे के लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को ऐसे ग्रेट करके लिया है। वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया powder, one teaspoon red chilli powder भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे अवॉइड किया है। वन फोर टीस्पून गरम मसाला पाउडर। इसी स्टेज में हमें वन टीस्पून तक अजवाइन को क्रश करके डालना है, जो कि मैंने वीडियो के लास्ट में डाला है। मैं थोड़ा भूल गई थी, आप इसी समय डालिएगा। ये आलू से बना हुआ है आटा तो ये काफ़ी स्टिकी होगा। आपको अच्छे से इसे मसल के सॉफ्ट करना है। देखिए, आटा ऑलमोस्ट तैयार है। रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे तुरंत ही बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ी लोई ली है, उसे अच्छे से राउंड करके उसमें अभी आटा लगा देंगे। इसमें आटा ज़्यादा लगाना है क्योंकि ये चिपचिपा रहेगा, चिप चिपक जाएगा नहीं तो चकले से। तो देखिए, बेल के हो चुका है। अगला और एक पराठा बेल लेंगे हम। मैंने यहाँ पे पतला बेला है, आप मोटा या पतला कैसे भी बेल सकते हैं। यहाँ पे तवा गरम हो चुका है, फुल फ्लेम रख के हम इसे पकाएँगे। दोनों साइड से हल्का सा रोस्ट हो चुका है, ब्राउन रंग आ चुका है, तो हम इसमें घी लगाएँगे। घी लगाते वक्त फ्लेम को स्लो रखना है। तो आज का इंस्टेंट क्विक पराठा रेडी है। इसे आप अचार, दही या किसी भी ड्राई या वेट ग्रेवी के साथ खा सकते हैं। ये खाने में ऐसे ही खाओ घी लगा के तब भी बहुत टेस्टी होता है। तो अगर आपको आज का ये रेसिपी मेरा अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video. See you in the next video.